हाय फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए पत्ते गोभी की ऐसी रेसिपी लेकर आए हैं जिसे आप बहुत ही आसान तरीके से घर पर बना सकते हैं। तो आइए अब बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम कुछ सब्जियों को ले लेंगे, उसे अच्छी तरह से धुलकर साफ कर लेंगे। यहाँ पर हमने बंद गोभी, थोड़ी सी हरी प्याज, दो मीडियम साइज के आलू और थोड़ी सी हमने धनिया पत्ती ली है। आइए अब सब्जियों को हम कट करते हैं। यहाँ पर हमने बंद गोभी को ले लिया है, इसे हमें बारीक कट करना है। जिस तरह से हम बंद गोभी को कट कर रहे हैं उसी तरह से आप भी कट कर लें। यहाँ पर हमने बंद गोभी को लगभग कट कर लिया है। कट कर लेने के बाद हम इसे किसी कढ़ाई या भगोने में ले लेंगे, क्योंकि हमें बंद गोभी को उबालना है। याद रखें, इसे हमें ज़्यादा नहीं उबालना है, बस हल्का सा भाप देना है। इसे उबलने के लिए हम लगभग एक कप पानी ऐड कर देंगे। अब हम इसे मीडियम फ्लेम पर रख देंगे। जब तक हम बंद गोभी को गैस पर रखे हैं तब तक हम चलते हैं अपने आलू की तरफ। हमें यहाँ पर ग्रेटर की मदद से आलू को ग्रेट कर लेना है। देख सकते हैं हमने आलू को ग्रेट कर लिया है। इसी तरह से आप भी आलू को ग्रेट कर लें। अब हमारा आलू ग्रेट हो चुका है। जिस कढ़ाई में हम बंद गोभी को रखे हैं उसी कढ़ाई में हम ग्रेट किया हुआ आलू रख देंगे। इसके ऊपर हम एक लेयर लगा देंगे ताकि हमारा आलू भी थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। आपको एक्स्ट्रा पानी नहीं ऐड करना है, ये उसी भाप में पक जाएगा। इस पर हम ढक्कन लगा देंगे। अब चलते हैं हम और सब्जियों की तरफ। यहाँ पर हम जो हरी प्याज रखे हैं उसे कट कर लेंगे। यहाँ पर हमने प्याज को ले लिया है, इसे हमें छोटा-छोटा कट करना है। अब हमें हरी मिर्च को कट कर लेनी है। हमने चार हरी मिर्च ली है, आप अपने तीखे के अनुसार लें। यहाँ पर हमने हरी मिर्च को कट कर लिया है।
इसको साइड कर देते हैं। अब हमें अंडे ले लेना है। किसी बड़े बर्तन में हम अंडे को फोड़ लेंगे, उसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। इसके बाद हमने बारीक धनिया पत्ती कट की है, उसे हम ऐड कर देंगे। ये ऑप्शनल है, अगर आप नहीं चाहते तो ना ऐड करें। अब हमें हरी मिर्च ऐड कर देनी है। अब आप इसमें स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर सकते हैं। अब इन सारी सामग्री को हमें मिला लेना है। अच्छी तरह से मिला लेने के बाद इसे रख देना है। हमें अब कढ़ाई को गैस से उतार लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी bandgobhi और आलू बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है। आप इसे किसी छन्ने की मदद से छान लें, इसमें पानी ना रहे। अब हमें इसे अंडे में ऐड कर देना है। ऐड कर लेने के बाद आप इसे अच्छी तरह से मिला दें ताकि हमारा नमक, धनिया पत्ती, हरी मिर्च सब अच्छी तरह से मिल जाए। मिला लेने के बाद हम इसे ढक्कन लगा के साइड कर देंगे। इसके बाद हमें गैस पे कढ़ाई या भगोना ले लेना है। उसमें थोड़ा सा हमें ऑयल लगा देना है। हमने यहाँ पर लहसुन की दो तीन कलियां ली हैं, उसे हम थोड़ी सी फ्राई कर लेंगे। ब्राउन होने तक आप इसे भूनते रहें। जब ये ब्राउन हो जाए तब आप इसे उतार लें। आप देख सकते हैं ये एक साइड का बिल्कुल ब्राउन हो चुका है। हमने इसे दूसरी तरफ पलट दिया है। दोनों साइड ब्राउन होने के बाद आप किसी बर्तन में इसे निकाल लेंगे। आप गैस पर किसी कढ़ाई या फ्राई पैन को रख देंगे। आपके पास जो भी बर्तन हो उसमें हम ऑयल ऐड कर देंगे। इसके बाद अंडे वाली सामग्री को हम ऐड कर देंगे। आप इसको चारों तरफ फैला दें। हल्का सा प्रेस करते हुए आप इसे फैलाएं। फैला देने के बाद आप इसे कुछ देर के लिए छोड़ दें। याद रखें कि आप फ्लेम को ज़्यादा हाई ना रखें, बिल्कुल मीडियम फ्लेम रखें ताकि ये नीचे धीरे-धीरे पक जाए।
अब ये एक साइड का पक चुका है। इसे हम किसी थाली या प्लेट में निकाल लेंगे। यहाँ पर अब हम प्लेट पर उतारने वाले हैं। इसे बहुत आराम से आप उतारें, नहीं तो ये टूट जाएगा। देख सकते हैं हमने प्लेट पर निकाल लिया है। उतारने के बाद इसमें थोड़ा बहुत अंडे का कच्चापन रह जाता है, वो इस तरह से हम फ्राई पैन में गिरा लेंगे। याद रखें, आपको ऑयल नहीं ऐड करना है। अब हमें फ्राई पैन को प्लेट पर इस तरह से पलट देना है। आप देख सकते हैं हमने पलट दिया है। इसी तरह से आप सावधानी पूर्वक इसे पलट दें। याद रखें, आप फ्लेम को ज़्यादा हाई ना रखें, एकदम बिल्कुल मीडियम फ्लेम रखें। अब इसे दूसरी साइड कुछ देर तक के लिए सिकने दें। इसके बाद हमें किनारे किनारे थोड़ा सा ऑयल लगा देना है ताकि ये पकड़े ना। अब चलते हैं हम और सामग्री की तरफ। यहाँ पर हमने एक टमाटर लिया है, इसे हमें पतला पतला कट कर लेना है। इसे मोटा नहीं कट करना है, पतला ही कट करें। इसके बाद हमें इसके ऊपर सॉस लगा देते हैं। सॉस लगा देने के बाद इस पर आप टमाटर रख दें जो हमने बारीक कट किया है। हमें यहाँ पर टमाटर को रख देने के बाद इसके ऊपर हम चीज़ रखेंगे। इसके बाद हमें लहसुन की कलियों को रखना है जो हमने फ्राई किया हुआ है। अब हमें हरी प्याज को रखनी है जो हमने बारीक कट की हुई है। इसके बाद आप इसे ढक देंगे। आप चाहें तो इस पर और भी सब्जियां रख सकते हैं। कुछ देर पकने के बाद इसे ओपन करेंगे। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल पक चुका है। अब हम किसी प्लेट में इसे उतार सकते हैं।
यहाँ पर हमने निकाल लिया है इसे। आप देख सकते हैं ये कितना यमी लग रहा है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब। अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।